मोटापा दूर करने का घरेलू रामबाण उपाय। नंबर एक, गर्म पानी का सेवन करें। बढ़ते हुए मोटापे को कम करने के लिए आप गर्म पानी का सेवन करें। इससे आपके शरीर में जमा गंदगी बाहर निकलेगी और आपकी बॉडी डिटॉक्स होगी और मेटाबॉलिज्म भी तेज होगा। साथ ही ये वज़न कम करने की आपकी मदद करेगी। नंबर दो, प्रोटीन ज़्यादा लें। जो लोग वज़न कम करना चाहते हैं उनको ज़्यादा प्रोटीन लेने की ज़रूरत होती है, इसलिए मोटापा कम करने वालों को अपने आहार में पनीर, दही, दालें और राजमा ज़्यादा खाना चाहिए। इससे आपको भूख कम लगेगी और आप ज़्यादा खाने से बचे रहेंगे। नंबर तीन, हर रोज़ एक्सरसाइज करें। मोटापा कम करने वालों का हर रोज़ एक्सरसाइज करना चाहिए, ये आपके लिए बहुत ज़रूरी है। अगर आप अपने शरीर को एक्टिव नहीं रखेंगे तो मोटापा बढ़ना लाजमी है। इसके लिए रोज़ वॉक और जॉगिंग करें, इससे आपको वज़न कम रहने में मदद मिलेगी। नंबर चार, अच्छी भूख लगने पर ही खाए खाना। जब खाना पच जाए और तेज़ी से भूख लगे तभी अपना अगला भोजन करना चाहिए। भोजन समय पर करना चाहिए तथा जितनी भूख हो उससे थोड़ा कम ही खाना चाहिए। खाना खूब चबा चबा कर खाना चाहिए। यह वज़न कम करने का काफ़ी अच्छा उपाय है। नंबर पाँच, जीरा, धनिया और अजवाइन लाभदायक जीरा है। अजवाइन, धनिया और चाय बनाकर पिए। इसे भोजन के बाद उबालकर घूंट घूंट करके ही पिए। तुलसी, नींबू, अदरक का बिना दूध वाली चाय पिए। नंबर छः, पत्ता गोभी। भोजन में पत्ता गोभी का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें। इसे उबाल कर या सलाद के रूप में प्रयोग करें कर सकते हैं। एसिड शरीर में मौजूद कार्बोहाइड्रेट को वसा में परिवर्तन नहीं किया जाता, इसलिए वजन कम करने का सहायक मिलती है। नंबर सात, अश्वगंधा का प्रयोग। अश्वगंधा के दो पत्ते लेकर पेस्ट बना ले। सुबह खाली पेट इसे गर्म पानी में के साथ ले। अश्वगंधा तनाव से दूर रखता है। अत्यधिक तनाव की आवश्यकता में कोर्टिसोल नामक हार्मोन अधिक मात्रा में बनाया जाता है। इसके कारण भूख कम लगती है। सोच के अधिक ही भूख लगती है, लेवल को कम करता है। नंबर आठ, मेथी दाने का पानी। मेथी दाने का पानी अगर आप सुबह खाली पेट पीते हैं तो ये आपका वज़न कम करने में कमाल कर सकता है। यह आपके पाचन को सुचारू बनाने में मदद करता है और साथ ही आपको गैस्ट्रिक समस्याओं से भी बचाता है। नंबर नौ, नींबू और शहद का प्रयोग करके एक गिलास हल्के गुनगुने पानी में आधा नींबू, एक चम्मच शहद और एक चुटकी काली मिर्च डालकर सेवन करें। काली मिर्च में पाइपरिन नामक तत्व मौजूद होता है। यह नई वसा कोशिकाओं को शरीर में जमने नहीं देता है। नींबू और मौजूद इससे कई शरीर का विषाक्त तत्वों का बाहर निकालने में मदद कर। नंबर दस, खीरा और गाजर। खीरा वजन घटाने में तो मदद करता ही है, साथ ही इसे नियमित रूप से खाने से शरीर में फैट कम जमा होता है। अगर आपको रोज़ इसका सेवन करना ही है तो खीरे से अलग अलग रेसिपीज तैयार कर सकते हैं। इससे आपको खाने में मज़ा भी आएगा और वज़न भी कम हो जाएगा। इसके साथ गाजर में कई गुण होते हैं जो वज़न घटाने में मदद कर सकता है। यह आपके वेट लॉस डाइट का एक शक्तिशाली घटक हो सकता है। गाजर में बहुत कम कैलोरी होता है जो वज़न घटाने के लिए उपयोग भोजन बनाती है। यह फाइबर से भी भरा हुआ है, आपके पेट को अधिक समय तक भरा रखता है और आपके खाने की अधिक क्रेविंग को, ओवर ईटिंग को रोकता है। ये भी भरपूर मात्रा में होता है, वज़न कम करने में आपकी मदद कर सकता है। नंबर ग्यारह, वज़न कम करने के लिए कुल्थी के दाल का फायदे। कुल्थी दाल भूख कम करने वाले घ्रेलिन के स्तर को कम करता है, जिससे इंसान की खाने की लालसा कम होती है और उसका वज़न कम होने में मदद मिलती है।
को बढ़ाता है, जबकि भूख बढ़ाने वाले हार्मोन।
नंबर बारह, दालचीनी और शहद की चाय का सेवन। दालचीनी जैसी कि यह आपको सुना सुना सा नाम लग रहा होगा। आमतौर पर इसका इस्तेमाल भारतीय व्यंजनों में मसालों के रूप में किया जाता है। यह स्वाद में मीठा और नमकीन दोनों स्वाद में होता है। शायद आपको यह न पता हो कि दालचीनी वज़न कम करने में भी सहायक होता है। मसाला अतिरिक्त गुणों के साथ आता है जो चीनी की लालसा को कम करता है और रक्त में इंसुलिन को तैयार करने में मदद करता है। अगर आप इसका इस्तेमाल चाय के रूप में करना चाहते हो तो शहद और दालचीनी का एक गिलास गर्म पानी में डाल दे। शहद को अच्छे से मिला ले दालचीनी के साथ, उसे अच्छे से मिलने दे, फिर उसे छान ले। वज़न घटाने में काफ़ी अद्भुत काम करता है।